कौन नहीं पाना चाहता सुपर ब्रेन? कौन नहीं चाहता कि उसकी बौद्धिक क्षमताएं बढ़ें? कौन नहीं चाहता कि उसको कोई भी चीज़ तुरंत से याद हो जाए, या फिर मेमोरी इतनी अच्छी हो कि पुराने से पुरानी चीज़ भी ना भूल पाए? पर हो तो इसका उल्टा रहा है। अभी किताब में पढ़ते हैं, एग्जामिनेशन हॉल में जाते जाते सब भूल जाते हैं। अभी कोई असाइनमेंट ऑफिस में किया, बॉस के सामने जाते जाते सब गुल हो गया। यहाँ तक कि बच्चे से कहा अरे उस कमरे में उस ड्रॉर के अंदर जो वो रखा है वो ले आओ, और बच्चा सोच रहा किस ड्रॉर में किसके अंदर क्या रखा है। आपके साथ भी ये सब हो रहा है। हम ब्रेन को स्मार्ट करने के लिए या अपनी बौद्धिक क्षमताओं को बढ़ाने के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि वो सब बेकार है, अगर आपने ये सात गलतियां कर रहे हैं अपने जीवन में, सात ऐसी आदतें जो आपकी ब्रेन को डैमेज कर रही हैं, आपके ब्रेन को ड्रेन कर रही हैं, आपके बौद्धिक क्षमताओं को शून्य पर लेकर के आ रही हैं और आपके दिमाग को घटा रही हैं। ऐसी सात चीज़ें जो आपको पता ही नहीं है, ऐसी सात चीज़ें जिनके बारे में आपने कभी सोचा ही नहीं। आप डे टू डे लाइफ में इतना वो सातों काम करते हैं कि आपको पता ही नहीं चल रहा है कि इन सब की वजह से आपका दिमाग कम होता जा रहा है। तो बिना डिले किए सीधा सीधा ये एपिसोड शुरू करते हैं और समझते हैं वो कौन सी सात आदतें हैं, कौन सी सात चीज़ें हैं जिनको हमें अभी बंद करना पड़ेगा जिससे हमारा दिमाग कम ना हो। सबसे पहली नुकसानदायक आदत है नॉट एक्सरसाइजिंग. अगर हम किसी भी फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज को नहीं कर रहे, चाहे आप डांस करें, चाहे आप वॉक करें, चाहे आप रनिंग करें, चाहे आप योगाभ्यास, तो ऑफ कोर्स वो तो खाली एक्सरसाइज नहीं, it is something much more than exercise. या आप थोड़ा कार्डियो कर रहे हैं, थोड़ा वेट लिफ्ट कर रहे हैं, कुछ भी, any form of exercise, any form of physical exercise अगर आप नहीं करते हैं तो आपका ब्रेन डैमेज होता है। क्यों? क्योंकि एक्सरसाइज हमारे मेमोरी को इम्प्रूव करती है, हमारा बी डी एन एफ को इंक्रीज करके, यानी ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रॉफिक फैक्टर। जब आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो आपकी बौद्धिक क्षमताएं कम होती हैं। बहुत अधिक एक्सरसाइज भी नहीं करना और बिल्कुल एक्सरसाइज ना करें, ये भी गलत है। हमें मॉडरेट एक्सरसाइजेस अपने जीवन में ज़रूर ज़रूर करनी चाहिए। दूसरी चीज़, गेटिंग इनफ स्लीप। अगर आप पर्याप्त मात्रा में नहीं सो रहे हैं, और जब हम पर्याप्त मात्रा में सोने की बात करते हैं तो उसका सीधा सा अर्थ है कितने घंटे सो रहे हैं इज़ नॉट इनफ. कितने घंटे सो रहे हैं से ज़्यादा ज़रूरी कैसी नींद ले रहे हैं, किस समय नींद ले रहे हैं। रात भर जगे हुए हैं लेकिन दिन में आप सो रहे हो तो भी कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस पर हमारा पूरा का पूरा डिस्कोर्स अवेलेबल है, स्लीप फिलॉसफी। जो साधक हमारे यहाँ से इंस्ट्रक्टर कोर्स योग में या टीचर ट्रेनिंग कोर्स करते हैं वो पूरी की पूरी स्लीप फिलॉसफी सीखते हैं, लाइक लिटरली सीखते हैं कि कैसे सही ढंग से सो के आप अपनी अधिक तर बीमारियां दूर कर सकते हैं। तो इनफ स्लीप लीजिए और ये जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करवा रहे हैं उसको ज़रूर ज़रूर देखिए, तो आपको और क्लैरिटी हो जाएगी कि हमको कब कितनी नींद लेनी है। तीसरी चीज, हैविंग अ बिग बेली। जितना मोटा आपका पेट होता जाएगा ना, उतना छोटा आपका दिमाग होता जाएगा। सिंपल सा रूल है। तो आपको अपने बेली फैट को कम करना है। ये जो बेली फैट हमारा बढ़ता है ना, ये बहुत नुकसानदायक है आपके ब्रेन के लिए। Increased inflammation means shrinkage of brain. तो ये कमर का साइज थोड़ा कम कीजिए, कमर का साइज कम होगा तो दिमाग आपका ज़्यादा अच्छे से चलेगा। ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो इसके लिए आप हमारा वेट लॉस प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, उसकी जानकारी भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्राप्त कर सकते हैं या यहाँ जो नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं उन पर व्हाट्सएप करके प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट, ईटिंग इन्फ्लेमेटरी फूड्स। ये जो डाइट आप रिच इन बहुत जंक फूड या फ्राइड फूड या बाज़ार से लाया फूड जिसके अंदर बहुत सारे प्रिजर्वेटिव्स वाला फूड, ये जो फूड आप खाते हैं ये धीरे धीरे आपकी ब्रेन की एबिलिटीज़ को कम करता है। आपको मूड स्विंग्स होते हैं, कन्फ्यूजन्स होती हैं, यहाँ तक कि डिप्रेशन होने लगता है। बट ये इतना स्लो होता है कि हमको पता ही नहीं लगता। फिर हमें लगता है अच्छा बुढ़ापे की वजह से याददाश्त चली गई है, बहुत ज़्यादा हम काम कर रहे हैं आजकल इसलिए याददाश्त चली गई। नहीं, ये जो भी कुछ आप बाजार से ला करके खा रहे हैं ये आपके बौद्धिक क्षमताओं को कम करता है। आपकी कंसंट्रेशन पुअर हो जाएगा, आपको मेमोरी लॉस होने लगेगा, आपको विजडम ही नहीं रहेगी what is right and wrong. आप का ब्रेन जितना एक्टिव होना चाहिए उतना एक्टिव नहीं रहेगा। तो इन्फ्लेमेटरी फूड से दूर रहिए। Next, not learning anything new. हम जीवन में एक समय पर आकर सोचते हैं अभी तो हम बड़े हो गए, अभी तो कुछ और क्या सीखें इस उम्र में। अस्सी अस्सी साल, नब्बे नब्बे साल, हमने न, हमारी क्लासेस में, ऑनलाइन क्लासेस में नब्बे नब्बे साल के लोग जुड़ते हैं और they are fit and fine, इतना अच्छा अभ्यास कर रहे हैं। ये कभी नहीं सोचना कि अब हम बूढ़े हो गए हैं। Age is just a number, keep learning something new. हमारा जो ब्रेन है वो हमारे किसी भी और मसल की तरह है, जिसे जितना एक्टिविटी आप देंगे उतना वो श्रिंक होगा, उतना वो एक्सपैंड होगा, उतना जितना एक्सरसाइज मिलेगा उतना अधिक वो काम करेगा। लेकिन ऑन the contrary जब हम ब्रेन को काम देना बंद कर देते हैं, सपोज आप एक एक्सरसाइज पैटर्न रोज एक जैसा रोज एक जैसा भी कर रहे हो, तो भी क्या हो रहा है कि वो यूज टू हो गया, उसका कुछ नया नहीं आप सीख रहे हो। इसलिए भारत योग की जो क्लासेस होती हैं, चाहे ऑनलाइन है या ऑफलाइन हमारे सेंटर्स में, प्रतिदिन नया शेड्यूल हम करवाते हैं। कभी कभी कुछ साधक कहते हैं गुरु जी एक जैसा करा दीजिए ना, याद हो जाएगा। नहीं, फिर आपके ब्रेन का वो पैटर्न बन जाएगा, फिर जो उसके बेनिफिट्स हैं वो नहीं मिलेंगे। So every day we give them a new schedule. आप भी अगर हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ दिए गए नंबर्स पर व्हाट्सएप कर सकते हैं या जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जा रहा है उस पर संपर्क कर सकते हैं। उस पर क्लिक करेंगे, सारी डिटेल्स मिल जाएंगी और आप हमारे साथ आकर मुक्तेश्वर में भी रह सकते हैं। सितंबर में हम मुक्तेश्वर जा रहे हैं। आपको पता ही है वहाँ भारत योग रिट्रीट होता है, हिमालय की वादियों में, हिमालय की गोद में। आप हमारे पास आ सकते हैं। और इस बार हम हील थ्रू चक्र कोर्स कर रहे हैं, जहाँ चक्रों अपनी इनर पावर से आप कैसे अपने आप को हील कर सकते हैं। तो वापस अपने टॉपिक पर लौटते हैं। कुछ नया ज़रूर सीखते रहें, तो क्यों ना हील थ्रू चक्र ही सीख लीजिए। आइए मुक्तेश्वर में साथ में रहेंगे तीन दिन, वंदनीय गुरुदेव भी होंगे, हम भी होंगे, भारत योगाचार्य होंगे बहुत सारे, और हम एक बहुत अच्छा क्वालिटी टाइम साथ में स्पेंड करेंगे जहाँ संकीर्तन होगा, यौगिक गेम्स होंगे, कुछ नया सीखेंगे हम। तो आप कुछ नया ज़रूर सीखते रहिए अगर आप अपने ब्रेन को ड्रेन नहीं करना चाहते हैं तो। छठा है too much of screen usage. Screen usage हमारे दिमाग में एक पैटर्न बनाती है। आपने कभी-कभी देखा होगा, आप देखना भी नहीं चाह रहे थे स्क्रीन, बट आपने ऐसे स्क्रीन एंड माइंडलेस स्क्रोलिंग करते जा रहे करते जा रहे, घंटों बीत गए रील्स देखते देखते, घंटों बीत गए स्क्रीन देखते देखते, और हमें पता ही नहीं लगा। फिर हमारे दिमाग की क्षमताएं कम होनी शुरू हो जाती हैं। और आपने देखा होगा जब से ये स्क्रीन युग आया है तब से हमारा ब्रेन से एज कंपेयर टू बिफोर अब कम काम करता है। उसका रीज़न बहुत सरल है। रीज़न ये कि हम हैबिचुअल हो जाते हैं स्क्रीन देखने की। तो अगर बहुत ओवर यूजेज ऑफ स्क्रीन हो रहा है तो उसको आप बिल्कुल बिल्कुल बंद कर दीजिए। और सातवां और अंतिम part, spending too much time indoors. अगर आप बहुत अधिक समय घर के अंदर बिताते हैं, फ्रेश एयर में नहीं जाते हैं, आप खुली हवा में नहीं जा रहे हैं, आप सनलाइट अपने ऊपर नहीं पड़ने दे रहे हैं, आप खुली हवा में सांस नहीं ले रहे हैं, ये सब चीज़ें आपके ब्रेन को ड्रेन कर रही हैं, आपकी बौद्धिक क्षमताओं को कम कर रही हैं। तो इससे बच करके रहिए। 20 मिनट कम से कम दिन के प्रकृति के सानिध्य में ज़रूर ज़रूर बिताइए। इस तरह से आप डिप्रेशन से भी दूर रहेंगे, खुश रहेंगे और आपकी बौद्धिक क्षमताएं बढ़ती जाएंगी। आइए क्विक रिकैप कर लेते हैं हमने जो कुछ सीखा उसका। पहली चीज़ है एक्सरसाइज न करना, या बहुत अधिक भी नहीं करनी है, मतलब मॉडरेट एक्सरसाइज करना। दूसरी चीज़ है नॉट गेटिंग इनफ स्लीप, इसलिए आपको सही समय पर सही नींद ज़रूर लेनी है, सही क्वांटिटी की नींद ज़रूर लेनी है। तीसरी चीज़ है अपने पेट के फैट को थोड़ा रिड्यूस कीजिए अगर आपको ब्रेन की कैपेसिटीज़ बढ़ानी है। चौथी चीज़ है इन्फ्लेमेटरी फूड से दूर रहिए। पांचवी चीज़ है कुछ नई चीज़ हमेशा सीखते रहिए, कोई नई चीज़ न सीखना भी हमारे ब्रेन की कैपेसिटीज़ को कम करता है। छठी चीज़ है too much of screen usage और सातवीं चीज़ है स्टेइंग इंडोर्स। तो आप ये सात आदतों को ख़त्म कीजिए और ब्रेन की बौद्धिक क्षमताओं को बढ़ाने की क्या योगाभ्यास है अगर आप जानना चाहते हैं हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके दीजिएगा। तो हम आने वाले समय पे इस पर एक कंप्लीट योगाभ्यास 10 मिनट का आपके लिए लेकर के आएंगे Saturday yoga with Acharya Pratishtha में। आप हमारे साथ जुड़े रहें, अपने प्रश्न अपनी समस्याएं हमें भेजते रहें। आने वाले समय में हम निश्चित रूप से आपकी समस्याओं का समाधान लेकर आएंगे। खुश रहें, आनंदित रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।